हेलो एन नमस्कार आशा करते हैं आप सभी अच्छी होंगे स्वागत है आप सभी का बीटी सी राना के मार्केट पॉड़कास्ट में मैं हूँ विशाका कुंद्रा और आज है गुरुवार तारीख 31 मार्च 2022 तो चलिए चिरू करते हैं आज के मार्केट अपडेट्स GM25 पर गुरुवार के मार्केट अपडेट्स 10 बचकर 30 मिनट पर जापान के लिए वार्शिक आवास की फर्वरी में शुरुआत 11 बचकर 30 मिनट पर यूपके के लिए दो अपडेट्स चौती तिमहाई में अंतिम वार्शिक और त्रेमासिक जीडिपी विकास दर साथ ही चौती तिमहाई में चालू खाता 11 पर जर्मनी के लिए फर्वरी में मासिक और वार्शिक खुद्रविकरी 12 पंद्रपर फ्रांस के लिए मार्च में मासिक और वार्शिक मुद्रस्विती दर 13.25 पर जर्मनी के लिए मार्च में बेरोजगार व्यक्ती और बेरोजगार परिवर्तन 13.25 पर जर्मनी के लिए एक और अपडेट मार्च में बेरोजगारी दर 13.30 पर इटली के लिए फरवरी में बेरोजगारी दर 14.30 पर इटिली के लिए मार्च में मासिक और वार्षिक मुद्रस्विती दर 18.00 पर यूएस के लिए फरवरी में वार्षिक और मासिक PCE मूल्य सूच कांक 26.00 मार्च को प्रारंविक बेरोज़कारी के दावे और मासिक व्यक्तिगत खर्च और फरवरी में आए 18.00 पर कैनाड़ा के लिए चनवरी में मासिक GDP 19.00 पर यूएस के लिए मार्च में शिकागो PMI अगले दिन 25 पर जापान के लिए पहली दिमाई में टैंक और लार्ज मनिफाक्टरिंग इंडेक्स और अब बारी है जानने की यूएस व्यक्तिगत खर्च महत वोन क्यों है व्यक्तिगत खर्च उपभोकता द्वारा सभी खर्चों के मुद्रस्विती समायोजीत मूल्य में परिवर्दन को मामता है उपभोकता खर्च समगर आर्थिक गतिविदी को बहुमत के लिए जिर्मेदार है हाला कि इस रिपोर्ट का हलका प्रभाव पड़ता है क्योंकि खुद्रविक्री पर सतकारी डेटा लगबग दो सबताह पहले चारी किया जाता है अपेक्षा से अधिक रीडिंग को यूएस्टी के लिए सकारात्म या बुलिश के रूप में लिया जाना चाहिए जबकि अपेक्षा से कम रीडिंग को यूएस्टी के लिए नकारात्म या मंदी के रूप में लिया जाना चाहिए और हम से जुनने के लिए आप हमें जॉइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर और साधी फॉलो कर सकते हैं हमारे ट्विटेर पेच पर जहां आपको मिलेगी ट्रेडिंग से जुड़ी हर जानकारी सो गो और चेक आउट देस्क्रिप्शिन बॉक्स